नवस्कार दर्शक मित्रों आजना निउस फोकेस मां हूँ फाल गुणिशा आप सर्वेनों हार दिख स्वागत करूँशू शर्वात करिये मुख्य समाचारों थी अमदावाद घांदिनगर मेट्रो ट्रेन प्रोजेक्ट ने केबिनेट नी मंजूरी योजना नो कूलकत 10,730 करोड रुपया अमदावादियोंने नरेंद्र मोदी नी दिवाडी नी भेट 2005 बाद पहली वार डिजल नी किम्मत मां करायो घटाडों डिजल नी किम्मत मां मदिय रात्री थी त्रण पूडंग साड़त्री स्पईसानों घटाडों बन्षे अमली जयल अलितानों जेल मां थी छुटकारों 20 दिवसना जेल वास बाद घरे पहुँच्या समर्थको मां खुशी नू मोजू विदेशों मां काळून नाणू जमाकरावनार नी विगतों जहर करवा सरकार प्रयतन शिल होवानू जनावता केंद्री नाना मंतरी अरून जेतली सरकार बहाना करी रही होवानों कॉंग्रेस नू अक्षेव महाराष्ट्रा ने हर्याना विदानसबा चुंतिनी नी आवतिकाले मत गणतरी राजकोट पस्चीम विदानसबा बैठक नी पेटा चुंतिनी नूपन काले परिणाम विश्वने पोलियो मुक्त बनावामा पाकिस्तान अडचन रूप हवानू विश्वा आरोग्य संस्थानू तारण पोलियो ना एंशिटा का केसिज एकला पाकिस्तान मा समाचार विगत्वार कुल 35 पूर्णांक 2 किलोमीटर लांबा आवा रूट पैकी 28 पूर्णांक 2 किलोमीटर नो रूट एलिवेटेड रहेशे जारे 7 किलोमीटर नो रूट अंडरग्राउंड रहेशे पेट्रोलनी माफक डिजलनी छूटक वेचान किम्मतने अंकुष मुक्त करवानो हिम्मत्वान निर्णै मोधी सरकारे लेता आज मदराथ थी डिजलना भावमा लीटर दीठ 3 रूपया साड़त्री स्पैसानो घटाडो थाशे केबिनेट बेठक बाद महत्वना निर्णै प्रमाणे मोधी सरकारे प्रत्यक्ष लाभ हस्तानतरन तरीके ओडखाती डिबीटी योजनाने वधू असरकारक स्वरूपय लागू करवानो निर्णै कर्यो छे फर्टिलाइजर सबसीडी माटे 14,000 करोणनी जोगवाई बैंकिंग व्यवस्था आहिठण करवानी वात पण श्री जेटली ये जहहर करी हती कुद्रती गैस ना भाव नक्की करवानों सस्पेंस पण आजे पूरो थाई गव छे पहली नवेंबर थी गैस नो भाव यूनिट दीठ 5.100 डॉलर जेटलो मोधी सरकारे नक्की करता गैस उत्पादक परवानेदार कंपनियोंने फाईदो थाशे पूर प्रकोपना भोग बनेला जम्मू काश्मीर मा वर्तमान सरकार्नी मुदत जान्योरी 2015 मा पूर्ण थाई रही होवा थी राज्य मा विदानसबा चूटनी योजवा संदर्भे केंद्रिय चूटनी समीतिना त्रोण सभ्योए जम्मू काश्मीर नी मुलाकात लिधी हती मोख्य चूटनी कमिश्नर वी एस संपत सहित अन्य बे चूटनी अधिकारियों एसेज ब्रह्मा अने नसीम जैदीनी टीमे श्रीनगर नी मुलाकात लिधी हती जम्मो काश्मीर विधानसबा नो 6 वर्ष नो कारेकाल आगामी वर्षे 19 जान्युआरी ये पूर्ण थाई रहो छे त्यारे चूटनी संदर्भे तमाम पक्षोनू मन्तव्य लेवाई गयूं छे रहतकार्यों मा अडचन रूप थाया वगर चूटनी योजवा आंगे दिल्ली खाते विशेश चर्चा काश्मीर शासन नी धूरा संभाल्या बाद राजकिये रिते महत्वनी गणी शकाय तेवी महराष्ट्र अने हरियाना विधानसबानी चूटनी ना परिणामों आवतिकाले जहर थाशे आंगे जोईये एक हैफाल હર્યાણા અને માહરાષ્ટ્ર વિદાંસવા ચુંટણી માટે આવતી કાલે હાથ ધરાણારી મતગણત્રી માટે સવ તઈયારી સંપણ થઈ ચુકી છે સવારે આઠ વાગ્યાથી બને રાજે માં મતગણત્રી શરુ થશે હર્યાણા વિદાંસવાની કુલ નેવુ અને મહારાષ્ટ્ર વિદાંસવાની 288 બેઠકો માટે ની મતગણત્રી ચુકી છે મતદાન પછી સામે આવેલા એગજીટ પોલના તારણો દેશ ભરમાં ઉતેજના સરજી ચુક્યા છે એગજીટ પોલને ભાજપા બંને રાજ્યમાં સૌથી મોટા પક્ષ તારીકે ઉભ્રી રયો હવાના તારણ જહઈર થાયા હતા કેટલાક એગજીટ પોલે તો ભાજપા ને બંને રાજ્યમાં સ્ષ્ટ બહુમતી આપિ દીથી હતી બંને રાજ્યમાં ચુંટની પ્રચારનું સુકાન પ્રધાન મંત્રિ નરિંદ્ર મૂદી ના હાથમાં એગજીટ પોલના તારાનો સામે આવ્યા પછી બલ્લે રાજુમાં મુખ્યમંંત્રી ના દાવેદારો પણ વધી ગાય હર્યાના ના વર્તમાન મુખ્યમંત્રી ભુપિંદર્સી હુડાને પણ વીજય હેટ્રીકની આશા છેજ રવિવારે હાથ ધરાનારું મતદાન આ તમામ અટકળોનો અંતાણ શે દૂર દર્શન સમાચાર આવક્થી વધુ સમપ્તી કેસમાં સુપ્રીમ કોટ તરફ્થી જામિન મેળવનાર AIA DMK પ્રમુખ જે લલિતા આજે ઉપ્ચારીક કારેવાહી પૂર્ણ થાયા બાદ જેલમાંથી મુક્ત થાયા છે જે લલિતા બાંગેલુરું જેલથી નિકળીને સિધા ચેણનાઈ પહુચે હતાં જે લલિતાની મુક્તિ બદલ તેમના સમર્થકોમાં ભવ્ય ઉજમણીનો મહોલ છવાયલો છે જે લલિતાને આવકારવા તેમના નિવાસ્થાન બહાર સમરથકોની ભારે ભીડ જામી છે જે લલિતા અડાર ડિસેંબર સુધી તેમના નિવાસ્થાને જરેશે સુપ્રિમ કોટે આવક્થી વધુ સંપતી કેસમાં જઈલાલિતા પરના દોશો સાબિત થયાના વીસ દિવસ બાદ ના માટેના શરતી જામી નાપ્યાં છે આ પૂર્વે કરનાટક હાઈકોટે જઈલાલીતા તથા અન્ય ત્રણની જામી ન કે 1905 માં કેનદ્રમાં UPA શાસન વખતે સ્વીજલેન્ડ સાથે બેવડા કરવેરા નિવારણ સંધી હેછળ વિદેશી બે કેત્ના શીલ હવાનું જાણવી તેમણે ઉમેર્યુ હતું કે માહીતી મેળવા ગઈલી ભારતીએ ટીમને સ્વીજલ કેલો સવાલ દેનેશવાઈ હું આપને કરીશ આજે જેમ ન્યુજમાં આપને જોઈં કે કાળા નાનો મુદ્દો ફરીથી કાનું કાનું કર્દે જેમાનું કાનું પર્તે કાનું પરીતે લેય આને જેત્લીએ આજ મુદ્દે ઉપર કર્ળ કરીતે કરીતે કરવા પડેયતિએ તો આ ઘટા વીષે આમરા દરશક મિરેતે આપ જનાવશું ઇમાં યનું आपने चार्सो लाग करोड रुप्यानु कालु नानु विजेशी बेंकों माँचे। आपने के विजे करें। आपने कालु नानु आपने जने कई एची एची थोड़ी स्पष्टता कर भी जोगी। जने समांतर रसा तंतर केवा माँचे। पेरलल एकनोमी। आपने जने कालु नानु बधू बैंकों माँचे। यह ख्याल पन तोड़म अधूर हो छे। अमान आपती बापत ने आदार है। आपने तमारा टेक्सी स्पधार है थे। ने काने लोगों टेक्स छुपाऊनों प्रयातना करें। आपने सवथी बधारे टेक्स नी चोरी क्या था है। इंकम टेक्स परनाथी चती। समान तर अर्षा तंत्रा नी अंदर गोल-गोल चक्रावरी मापक फरीड होगी। आपने यह काराने आजे आजे अजने से। अम्दावद नी अंदर तमार एक फ्लेट लेवो होए। तो यहनी किम तोचमचे 25-30 लाग थी शरू थाईचे। अने जमीन नों टुक्लों लेवो होए। तो करोडों लिप्या तमारी पासे जी। तो आप जा पैसा आवे से क्या थी आनना पैसा जाईचे जाईचे क्या। टेक्स तो कोई परतूत नसी। तो काड़ू नाणू अने धोडू नाणू वीशे पड़ा दर्शकमित्रों ने कहीं केशा अना नों फरक्षू चे। धोडू नाणू एकले टेक्स जेने परहलोचे। आपने बदा पगारदार होचे। तो आपने टीडीयस कपई जाईचे। अनों बारोबार टेक्स भरे जाईचे। पर जे लोगों टीडीयस भरता नाथी। आनने बारोबार पईसा लेलेता होचे। एवाज जबीनना सौधागर होचे। मुटा मुटा बिल्डर होचे। यहां पास यह भरपूर काडून नाणू चे। आनने समांतर अर्षा तंत्रमा पानेचे। केटलुक नानू चौकव स्विदेशी बैंकों मा गय हुआ श्रे। अनने स्विद्जर मेंग नी जबी गनिपती बैंकों यह भी चे। नना ना टापूँ ओचे। यहां गडिपती बैंकों यह भी बैंकों चे। अनने स्विदेशी बैंकों यह भी बैंकों यह भी खबर है कि अहमदाबाद की मेट्रेल को प्रजेक को मनजूरी मिल गए। तो पहले यह आप बताएं कि इसका फर्स्ट फेज इस बिन क्लियर्ट तो फर्स्ट फेज में क्या-क्या होगा और एहमदाबाद की जनता कब से एहमदाबाद में मेट्रेल को दोड़ती हुई देख पाएगी। हाजी, अमदाबाद की जनता बहुत दिन चे आशा करती थी कि मेट्रो रोल ये शहर में बने और लोगों के जो ट्रांसपोर्ट की सुविदा है उसमें बढ़ा है। आशका दिन में अमदाबाद में 60 लाक जैबी वस्ति चए। जो सायट लाकी वस्ति होता भी ट्रांसपोर्ट की प्राबलम जो दूसरा शहर की कंपेर करें। देली है या बैंगलूर है या इदरबाद है इसमें उतना जादा प्रब्लम आज का दिन हुई नहीं है और ये गुजरात राज की हमारे देश की नेतागनों की ये सोच है कि जा प्रब्लम होने से पहले उसको सुविदा सलूशन धून के रहे है यही रही ते बियार टी बने के लिए एक टू सस्टेनिबिलिटी जो ख़वाज है उसके जो सीति का सस्टेनिबिलिटी के लिए बहुत अच्छी बात है थोड़ी और आप कुछ बता सकते हैं हमारे दर्शकों को कि इस मेट्रो रेल का प्रजेक्ट क्या है उसके बारे में थोड़ी डीटिलिस दे सकते ह यह है अमदबाद की जो बात चल रहे है पहले फेज में 35-9 km की पुरा सैंक्शन हुई विए है उसमें दो करड़ार होंगे एक East-West वेस्ट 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 गांफ से शुरू होती है फिर तलतेज होते हुए दूरदर्शन, गुरुकुल, गुजरात, इनुवर्सिटी और कॉमर्स कॉलेज, स्टेडियम, आश्यम रोड होते हुए अंडर्ग्राउंड चले जाएंगे उदर रिवर क्रॉस करके वह जाएंगे उसके बाद में खालुपूर ओंगे, कलुपर में बेंडर्ग्रोंड जाएंगे, कलुपूर की वाद कंकरी इस्त जो दूसरा स्टेशन की ओव जो बाचु एस्त बाजू, एक स्टेशन इस्त बाद में फिर उपर आएंगे, पहले तबका उपर ऐएंगे, फिर का बाद अंडर्ग्राउंड होगा कालुपूर और कंकारी इस्ट का बाद में अपरेल पार्क में वो उपर आएंगे उपर से फिर उदर से असर्वा जायेगा रभारी कॉलनी वस्त्राल अंदेन वस्त्राल गाम तक यह 18 स्टेशन होंगे वो एक पूरा सिटी को नौर्थ और इस्ट वेस्ट जाते हुए नर्थ ओसाथ आधाध अल्मोस्त आधावाग नौर्थ में आधावाग इस्ट में बहुत अच्छे अलाइनमेंट हुई है इसिंक बहुत अच्छे सुविदा साभीत होंगे और ऐसे ही जो नार्शोथ करड़ार है वो करड़ार अभी फर्स्त में शुरू होंगे मोटेरा थे मोटेरा साबरमती एसी साबरमती रेलवेस स्टेशन रानिप वाड़ाज उस्मानपुरा और आश्रम रोड पे दोनो जो लाइन्स जो है उदर मिलेंगे और उसके बाज नीचे जो गांधी ग्राम और फिर पालडी अंजली और अप्टु एप से उदर तक जाएंगे तो यह विशाला तक और यह इस्ट वेस्ट का दो भाग हो गया तो ऐसा देखा जाएगा तो यह जो पूरा दो दो सेंटर में मेट्रोरेल आलाइन हुआ है वह बहुत अच्छी बात है इसमें और भी दो-चार चीजे बहुत शेयर क्या करता है मेट् अच्छी नगरामदबाद कंपनी से कि BRTS, AMTS बस प्लस वाकिंग की सुविधा जो है यह सब चीजे पहले से ही इंटेग्रेट करते चले ऐसा देखा जाएगा तो जो लैक वाड़ एक मेजर टर्मिनल बनेंगे आश्रम रोड की जो दो मेट्रोरेल मिलेंगे उधर मेजर टर कर्मिनल बनेंगे ऐसा ही जहां-जहां BRT और मेट्रो जो लाइन क्रॉस करते हैं वो सब इंट्रचेंज फेसलिटिस होंगे जब इंट्रचेंज फेसलिटिस का बात करते हैं मतलब दोनों फिजिकली एक मोड से दूसरा मोड में जाने का सुविधा होगा और ट्रांसवर में और BRT में और बस में एक ही टिकेट होंगे चार-चार बार टिकेट लेने का जरूत नहीं पड़ेगा और उससे और भी एक चीज़े बहुत अच्छी बनी है यह प्लानिंग में कि जो लास्ट मेल कनेक्टिविटी जो बोलता है है जहां स्टेशन से लोग अपना गर चल अच्छान नहीं है बहुत मुश्किल है वह सब जो प्लानिंग में यह सब अभी सम्मेल इरत हुई है पहले से ही वह बहुत अच्छी बात है और उस उदर जो पार्किंग के लिए भी पेंट पार्क जहां-जहां हो सकता है उदर किया जाएगा टर्मिनल्स में और इंटीग अच्छी बोलता है ट्रांजिट ओरिंटेड डेवलपमेंट उदर जहां जो ज्यादा लोग आते हैं उदर और भी सुविदा कमर्शियल अक्टिविटीज होंगे शॉपिंग माल्स बनेंगे उस बनने देखते जाएंगे हम लोग आज टिंक्स डेवलप वह सब जो जहां- अच्छी बहुत सारे शहर में जो दिखा जाता है अमदरबाद में देखने में लेंगे और अमदरबाद की लोगों के लिए भी उसका सुविदा मिलेगा और जब मेट्रो बनती है अमदरबाद शहर बहुत कंपक्ट शहर है और ज्यादा लंबी ट्रावल करना जरूरत नह है उसको टार्ने के लिए ओर भी प्रहात न किया गया है में मेट्रो में दोनों बाजू में अफका दिन पॉल्ह जैघनल तीह उसको चाह तर शक्ट बादा है चाह तक बढ़ा सकता है आप उसको फ्रेम नहीं मिलंगिंगे जो पैसा आएंगे उसमें को पैसा आ आंगे तो शुरू करेगी बहुत सारे शहर लंभी समय लिया है मकर जडबती जडबती कहीं शहर बनाये भी है हमदबाद की ट्राक ट्राकार देखते जाएंगे ऐसा नजदी की ट्राक ट्राकार देखेंगे तो ब्यार्टी की है तो 2006 में अपरूव 7 में टेंडर निकले 9 में खुले ऐसे बादी जो मेट्रो की जो फस्स ट्रेन हमारी अंदाज है और सरकार की मानना भी है साधे चार पांथ साल में पांथ साल में निकल जाना चाहिए और यह प्रोजेक्ट में आपको क्या-क्या दिक्कते आई क्या बट्रोब्लम्स यह थो फेस अलाइन इंड़ इसल फेसे एक दिन की बात नहीं लंबी बात है और सिटी को कहां लेके जाना है वो सब देखते विए मेगा और गुजराज सरकार ने किया गया है तो वही एक बहुत बड़ी डिशिजिएन है और अप्रूल्स है रेल्वे अथारिटी के अप्रूल है दूसरों की अप्रूल से सबकी स जो मंजूरी मिली है इस प्रोजेक को इसके लिए इसके हिसाब से कुछ फाइदा होगा थोड़ा पुश मिलेगा या अभी इंप्लिमेंटेशन के लिए क्या होगा प्लान बनाके सरकार के जो के अंदर सरकार में वेजे गये थे बहुत पहले उसमें पी आई भी होता है बह जो उसमें प्रेखने लिए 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 लेटीस अप्रूवल फॉर्मल अपूरूवल अपर्णर्शिप यह बन जाती है यह होने से अभी मेट्रो आज से शुरू हो गया ऐसा सोचना एधिंक हो सकता है उसमें कुछ दोराय नहीं है मेट्रो आज से शुरू हो गया तो आज से जब मेट्रो दोड़ेगी उसके बीच में क्या क्या वाट वाट अल्यू एंटिसिपेट बैसिकली जो बनाने के लिए टेंडर्स निकालने है जी और सब जो है वो भी अलट पॉसस चालू है मेरा खाल से जो मैं जितना तक चानता हूं और सब तेंडर्स बहुत सारे चीजे बहुत अडवान स्टेज में हैं इंप्लेमेंटेशन चालू होने में शायद बहुत देर नहीं लगेंगे वह एक बात है और यह मेट्रो बनने से अम्दबाद की इमेज ऐसे भी बहुत सारे लोग विदेशी लोग अम्दबाद म ऐसे लग बन जाती है चेब एच्छी बन दे तो इक को अक्सेसिबीलिटी इंक्रोड होता है ऐसे उल्दी के इंपरोवा द hai ओल्डिटी होने से जो हो एडर Wow सिटी की जो सेंटर जो है उसकी जो अकसेशैविटीप बनने से लोगों की व्याहश्त Principal दोने में आशर पडेगा पॉजिटिवली जी जी बहुत बहुत धन्यवाद सर्ण कि मारे तमारों खुब खुब बाभार काड़ो नानो धोड़ो थे ने देशनी प्रगती माटे आपड़े कम लेशके एवी अपड़े आशाराखे एंसर थेंक यू वेरी मुच पार्ग गुट इंफरमेश्ट समाचारों मादवधिये केंद्रिय विद्यालाई संगठन नी विद्यार्थिनियों माटे पिस्तालिसमी राष्ट्रिय खेलकुद प्रतियोगी ताउनू गांधिनगर खाते आयोजन करायो हतू आस पर्धा माँ देशपर नी एक तालिस सो जितली स्पर्ध कोई भागली दो हतो विजेताओने राजिपाल ओपी कोहली ना हसते इनाम अरपन कराया हता शिक्षन माँ वर्गखंड जेटलूज महत्व रमतना मैदाननों पड़ होवानू राजिपाल लेई राम नुब राश्ट्र भाषा हिंदी नू जतन करती हिंदी साहित्य परिशदना उपक्रमें अमदावाद खाते विविद स्पर्धावनू आयोजन कराया हतू जेना 20 विजेताओने राजिपाल ओपी कोहली ना हसते इनाम पाया हता हिंदी ना प्रचार प्रसार तेमज कच्छ विशे बार पुस्तको लखनार डॉक्टर गोवर्दन शर्मानू पण विशिस्ट योगदान बदल राजिपाल श्रीना हसते सन्मान कराया हतूं एन्सिसी मा पण गुजराती युवानों नू योगदान बधी रहुँ छे एन्सिसी मा तालिमबध राजियना अनेक युवानों हवे सैन्यमा उच्छ होद्दाओ पर पहुँचिने देश प्रतेनी फरज अदा करी रहा छे अगाव एवी मान्यता हती के गुजराती युवानों सैन्यमा जवा प्रत्य उदासिन छे परन्तु राजियनी युवा पेढ़ी हवे आ मान्यताने खोटी धेर भी रही छे प्रस्तु छे एक एवी मान्यता हती के गुजरातना युवानों सैन्यमा कार्य करवा माटे उच्छाहित न थी गुजरातना लोको फक्त वेपारज करी शके छे परन्तु हवे आ मान्यता इतिहास बनी गई छे तेनू कारण छे के गुजरातना लोको हवे सैन्यमा पर उच्छा होद्दा सुधी पहुची रहा छे औने देशनी सेवा करी रहा छे आ वाद खुद NCC ना एडिशनल जनरल कही रहा छे अमदावादमा NCC द्वारा योजायल वार्शिक सन्मान समहरम दर्म्यान तेम्णे आवात कही हती मैं गुजरात वादस्यों को यह बताना चाहता हूँ कि आप लोगों के बच्चों ने खास्तोर गुजराती योगा ने बहुत अच्छा काम किया पिछले दो साल के अंदर और खास्तोर पर NCC के अंदर NCC के अंदर हमने जब देखा था पहले कि दो साल पहले करीब हालात यह थे कि हम लोग नीचे से यानि के बॉटम से तीसरे चौथे प्राज्व स्थान पर थे और अब यह हाल है कि पिछले साल तक्रीवन हम हर कॉंपटेशन के अंदर पहले दूसरे तीसरे स्थान पर हैं आगामी दिवसों मां 20 हजार्थी वधू विद्यार्थियोंने NCC मां सामेल करवामा आवशे वधूने वधू गुजरातना विद्यार्थियों NCC मां जोडाय तेमाटे गुजरातना पालनपूर, अम्रेली, पाटन, दाहोध, जामनगर औने घांधी दाम तेमाज वेरावल जिवा शहरों मां NCC ना नवा केंद्रों शरू करवामा आवशे दूरदर्शन समाचार अमदावाद अमदावाद मा जागरूत, जन्ग, चेरिटेबल, ट्रस्ट औने आनंद निकेतन स्कूल ना संयूक्त उपक्रमे परिमल गार्डन खाते सफाई अभियान हाद धरायू हतू शाडाना बालकोमा स्वच्चतानी भावना विक्साववा, तेमज बालकोना माध्यम थी, लोकोमा पन जागरूती लाववाना बेवडा हेतू सर सफाई अभियान शरू करायू हतू बगिचानी मुलाकाते आवेला लोकोपण विद्यार्थियो साथे सफाई कार्यमा जोडाई गया हता। बहारतमा आईफोन सिक्स आने सिक्स प्लस स्मार्टफोननू वेचान शरू करताँज एपल स्टोर बाहर ग्रहा कोनी कतारो जोवा माणी हती। एपल द्वारा लॉंच थैला आबनने आईफोन वर्जन मा अनेक नवा फीचर्स नो समावेश करवा मावियो छे। खास तो आईफोन खोवाई जवाना संजोगों मा पाछो मेलवी शकाई तेवा फीचर्स नो पन तेमा समावेश करवा मा अवियो छे। भारतना प्रोफेशनल्स मा नवा वर्जननू खास आकर्शन जुवा मली रहूं छे। भारत माटे एपले 55,000 आईफोन 6 आयात कर्या छे। भारत मा रूपया 53,500 थी मांडी ने 31,500 नी किम्मत ना आईफोन 6 तेमज रूपया 62,500 थी मांडी ने 28,500 सुधी नी किम्मत ना आईफोन 6 प्लस फोन बजार मा उपलब्द छे। आने हवे जुए देश ने विदेशना केटलाक महत्वना समाचारो संक्षिप्त मां। चुटणी मां फरज बजावी परत्फरी रहला साइने ना जवानों आने अर्धसाइनिक दड़ोंने लईने परत्फरती इलेक्षन स्पेशल ट्रेन मां इलावाद नजीक लागी आग किटलाक जवानों घवाया ना एभाल। अमेरिकन राष्ट्रपती बराकोबा माए इराकाने सीरिया मां अमेरिकन रण नीती नी करी समिक्षा, बनने देशों मां कराएला आइस आइस ना हवाई होमला नी करी चर्चा। भारतिये जुनियर होकी टीमे फूलतान जोहर कप मां रमाईली मैंच मां अस्ट्रेलिया ने छबेथी आपी हार। भारतना डिफेंडर हर्मन प्रीत बन्या आज इतना हीरो। विश्व स्वास्थि संगठाने दक्षिन आफ्रिका मां फेलायला इबोला ना फेलावाने अटकावा मां मलेली निश्वरता माटे पूर्ता प्रयासोनों अभाव पन एक कारण होवानू स्विकार्यू। आ माटे कर्मचारियों मा कारेक्षमता तेमज रोग विश्वनी पूर्ती माहितीनों अभाव जिवा कारणोंने पन गणाव्या जवाबदार। अमेरिकन राष्ट्रोपती बराक ओबामा ए इबोला जिवा घातक रोगोना फेलावा पर कारेवाही करवा एक इबोला प्रभारीनी करी जाहरात। सामुही कने वैश्वीक प्रयासों माटे आहवान करता विदेश मंत्री जौन कैरी। नाइजीरियाना इसलामिक चरंपंती समू बोकोहरम साथे संघर्श विराम मुद्दे सैन्याइ साधी सहमती। अपरण करायली विद्यार्थियोंने पन छोड़ी मुकवा बोकोहरमनी तैयारी। नाइजीरिया ना रक्षा प्रमोख एलेक्स बदेहे करी संघर्ष विरामनी जहरात जो के बोकोहरम तरफ थी कोई स्पष्टता नहीं। सीरिया मा इस्लामिक स्टेट मा समाविष्ट करायला इराकी पाइलेट आईयेस ना सभ्योंने विमान चलावानी ताली मा पी रहा छे। आजानकारी सीरिया ना युद्ध पर नजर राखनारा माना वधिकार संघठने आपी छे। इराक नी राजधानी बगदाद मा थाएला कार बॉम धड़ाका मा त्रेविस ना मौत एक विस्फोर्ट पूर्व बगदाद ना बादालियात विस्तार मा ज्यारे बिजो विस्फोर्ट अदमिया मा थायो। तर्शक मित्रो आज इन न्यूस फोकस मां बस आतलूज आपना बन्ने महानुभावनों फरी एकवार आभार मानिये छे आवतिकाले फरी मलेशू अत्यारे रजा लेए आव जो नमस्कार